Hello everyone, welcome you all in our channel twenty one corners the achievers. आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट MODERN HISTORY के टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है गवर्नर जनरल्स एंड वाइसरॉयज, जो सेवनटीन फिफ्टी सेवन से लेके नाइनटीन फोर्टी सेवन तक, मतलब इंडिपेंडेंस तक जितने भी governor generals and viceroys British वो इंडिया में थे, उनके बारे में हम डीप डिटेल्स में आज पढ़ेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से, क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं डिफरेंट एग्जाम्स में और क्वेश्चंस आते ही आते हैं इस टॉपिक से। तो इसके बारे में हम डीप डिटेल्स में जानेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, हमारे जो चैनल है ये प्रोवाइड कराता है helpful material डिफरेंट एग्जाम्स के लिए, जैसे कि U P S C C D S, U P S C N D A, AFCAT, different S S C exams, D R D O, N T P C, different entrance exams और भी बहुत सारे competitive exams. तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe and follow this channel for more regular updates, क्योंकि हम इसमें करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड कराते हैं और डिफरेंट helpful material प्रोवाइड कराते हैं, जैसे कि S S B इंटरव्यू के लिए भी। तो फ्रेंड्स, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो, मैंने इस वीडियो को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया है, क्योंकि इसमें डिफरेंट डिफरेंट जनरेशन में गवर्नर्स आए थे। जैसे कि मैं बात करूं, पहले पार्ट जो है उसमें है गवर्नर्स ऑफ बंगाल, जो सेवनटीन फिफ्टी सेवन से लेके सेवनटीन सेवेंटी फोर तक आए थे। नेक्स्ट जो है उसमें है governor generals of Bengal, governor general का एक टाइटल बन गया था गवर्नर से मिलके, ठीक है। तो वो आए थे सेवनटीन सेवेंटी फोर से लेके एटीन थर्टी थ्री तक। नेक्स्ट जो पार्ट है उसमें है गवर्नर जनरल्स ऑफ इंडिया, अब बंगाल से हटके इंडिया का हो गया, ठीक है। तो उसमें एटीन थर्टी थ्री से लेके एटीन फिफ्टी एट तक जितने भी आए थे उनके बारे में। अब नेक्स्ट जो है उसमें है गवर्नर जनरल्स एंड वाइसरॉयज, तो वाइसरॉय का एक टाइटल जुड़ गया था, तो उसका जो है वो एटीन फिफ्टी एट से लेके नाइनटीन फोर्टी सेवन तक जो वर्क ऑफिस था, ठीक है। तो पहले स्टार्ट करते हैं हमारे जो most important governor of Bengal seventeen fifty seven से लेके सेवनटीन सेवेंटी फोर तक, रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है। रॉबर्ट क्लाइव इनका नाम है और बहुत बारी क्वेश्चन बनता है कि who was the first governor of Bengal, तो ये थे रॉबर्ट क्लाइव। तो governor of Bengal during seventeen fifty seven to seventeen sixty तक, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन से लेके सत्रह सौ साठ तक ये गवर्नर थे और इन्होंने स्टैब्लिश की थी डुअल गवर्नमेंट। बंगाल में डुअल गवर्नमेंट आ गई थी क्योंकि उस टाइम पे स्टैब्लिश ब्रिटिशर्स ने बहुत सारे रूल निकाल दिए थे और डुअल गवर्नमेंट मीन्स कि दीवानी और निजामत, मतलब दीवानी मतलब कि कंपनी जो होगी वो कलेक्ट करेगी रिवेन्यू, ठीक है, दीवानी में कंपनी रिवेन्यू कलेक्ट करेगी और निजामत में क्या होगा, निजामत में जो पर्टिकुलर राइट्स दिए जाएंगे वो नवाबों को दिए जाएंगे, ठीक है। तो उसका मतलब डुअल गवर्नमेंट, एक एक तो हो गई दीवानी और एक हो गई निजामत। And Clive's initial stay in India lasted for seventeen forty four to seventeen fifty three. पहला जो इनिशियल स्टे था इनका वो seventeen forty four to fifty three था और उसके बाद वो फिर से आए थे वापस, वो सेवनटीन फिफ्टी फाइव में आए थे, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने क्या किया था, उसके बाद उन्होंने नवाब ऑफ बंगाल को जो उस टाइम पे नवाब ऑफ बंगाल थे सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला का आपने नाम सुना होगा, उनको रिकैप्चर करने के लिए कैलकाटा से तो वो सिराजुद्दौला से लड़ाई करी थी। और जिस आपने फेमस बैटल का नाम सुना होगा सेवनटीन फिफ्टी सेवन जो में जो बैटल ऑफ प्लासी हुआ था, ठीक है, उसमें सिराजुद्दौला का इन्होंने हराया था, बावजूद सिराजुद्दौला की बहुत बड़ी आर्मी होने के, ठीक है, तो उसमें इन्होंने सिराजुद्दौला का हराया था। अब नेक्स्ट जो है वो है गवर्नर ऑफ बंगाल सेवनटीन सेवेंटी फोर से लेके एटीन थर्टी थ्री तक, ठीक है। तो उसमें क्या थे, उसमें पहले जो गवर्नर थे, गवर्नर जनरल थे, वो थे वॉरेन हेस्टिंग्स। वॉरेन हेस्टिंग्स जो सेवनटीन सेवेंटी टू से लेके सेवनटीन एटी फाइव तक थे और ये first governor general of Bengal थे। कंफ्यूज मत होना, ठीक है, ये first governor general of Bengal थे और जो रॉबर्ट क्लाइव थे वो फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल थे, ठीक है। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने रेगुलेटिंग एक्ट पास किया था सेवनटीन सेवेंटी थ्री में। इन एक्ट्स के बारे में डिटेल्स में मैं इसकी अलग एक पर्टिकुलर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, उसमें मैं डिटेल्स समझाऊंगा रेगुलेटिंग एक्ट, ये सब जो एक्ट निकले थे इनके बारे में, ठीक है। और रेगुलेटिंग एक्ट में भी बहुत सारे उस टाइम पे स्टार्टिंग में जो फंक्शंस गवर्नमेंट चलाने के लिए फंक्शंस डिफरेंट बनाए गए थे, वही उनके बारे में डिस्कस किया गया था, ठीक है। और इसके बाद क्या हुआ था, he wrote an introduction to the first English translation of the Gita by Charles Wilkins, ठीक है, ठीक है, गीता का पहला इंग्लिश ट्रांसलेशन हुआ था चार्ल्स विल्किंस द्वारा उस टाइम पे। और उन्होंने he also founded the Calcutta Madrasa, Calcutta Madrasa इन्होंने फाउंड की थी इस्लामिक स्टडीज़ को प्रमोट करने के लिए सेवनटीन एटी वन में, ठीक है। नेक्स्ट जो है उन्होंने एशियाटिक सोसाइटी बनाई थी, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल बनाई थी सेवनटीन एटी फोर में विलियम जोन्स के साथ मिलके, ठीक है। बेसिकली बहुत बारी क्वेश्चन अलग से बनता है कि एशियाटिक सोसाइटी किसने बनाई थी, तो विलियम जोन्स ने बनाई थी, वो ऑप्शन में आता है, ठीक है, विलियम जोन्स का, तो ये ये आप याद रखना। और एशियाटिक सोसाइटी क्यों बनाई गई थी, क्योंकि इसमें literacy, literary and science fiction को प्रोवाइड करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए, बढ़ावा देने के लिए एशियाटिक सोसाइटी बनाई गई थी, ठीक है। And also what happen in during that time, Rohilla war हुआ था सेवनटीन सेवेंटी फोर में और फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर हुआ था, सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर भी हुआ था सेवनटीन एटी से लेकर सेवनटीन एटी फोर तक, ठीक है। And also divided Bengal into districts and appointed collectors and other revenue officials, तो बंगाल को डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड कर दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है लॉर्ड कॉर्नवालिस, बहुत इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल हैं ये, क्योंकि उनके टाइम पे एक बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम आया था जिसका नाम था परमानेंट सेटलमेंट, ठीक है। परमानेंट सेटलमेंट बिहार में आ गया था। परमानेंट सेटलमेंट में क्या हुआ था कि इसमें डिफरेंट एग्रीमेंट साइन हुए थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ और लैंड लैंडलॉर्ड ऑफ बंगाल, जो बंगाल के लैंडलॉर्ड होते थे उनके बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ था कि जो लैंड रेवेन्यू होगा उसको सेटल करने के लिए और उसको बढ़ावा देने के लिए ये परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम लेके आए थे ये बिहार एंड बंगाल में सेवनटीन नाइंटी थ्री में। अलग से इसका क्वेश्चन बनता है, इसको याद रखना। एंड He also establish lower courts and appellate courts, कि मतलब अपील करने वाले जो कोर्ट होते हैं वो उन्होंने इस्टेब्लिश किए थे। संस्कृत कॉलेज को इस्टेब्लिश किया था उन्होंने उस टाइम पे। इंट्रोडक्शन ऑफ कॉर्नवालिस कोड हुआ था। सिविल सर्विसेज लेके आए थे इंडिया में ये, इनको फादर ऑफ सिविल सर्विसेज भी बोला जाता है, तो ये आप याद रखना, अलग से क्वेश्चन बनता है इसका, Lord Cornwallis father of civil services. Okay, third Anglo Mysore war हुआ था और ट्रीटी ऑफ सेरिंगापट्टनम साइन हुई थी, जिसमें टीपू सुल्तान जी हार गए थे और फिर ये ट्रीटी साइन हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है सर जॉन सोर आए थे उसके बाद, जिसमें चार्टर एक्ट ऑफ सेवनटीन ninety three आया था, ज़्यादा कुछ हुआ नहीं था उसके बाद। बैटल ऑफ खरदा हुआ था निज़ाम और मराठास के बीच सेवनटीन नाइन्टी फाइव में, ठीक है। नेक्स्ट है लॉर्ड वेलेस्ले। लॉर्ड वेलेस्ले बहुत ज़्यादा IMPORTANT गवर्नर जनरल है, क्योंकि ये सेवनटीन नाइन्टी एट से लेके एटीन हंड्रेड फाइव तक थे और इन्होंने सब्सिडरी अलायंस एक पॉलिसी आई थी जो कि उस टाइम पे इंडियन के इंडिया के रूलर्स थे, इंडियन आर्मी के रूलर्स थे जो उस टाइम पे वो अंडर आ गए थे ब्रिटिश आर्मी के, ठीक है। और एक नए नए रूल्स उसमें बनाए गए थे जिसमें जो इंडियन आर्मी के जो सोल्जर्स हैं उनको फॉलो करना था ब्रिटिश आर्मी के अंडर, ठीक है। सब्सिडरी अलायंस का वो सिस्टम लेके आए थे, ठीक है। और उन्होंने फोर्ट विलियम कॉलेज बनाया था कैलकाटा में, फोर्ट विलियम कॉलेज बनाया था कैलकाटा में। बहुत बारी ये क्वेश्चन भी आता है कि फोर्ट विलियम कॉलेज किसने बनाया था, तो लॉर्ड वेलेस्ले ने ये बनाया था फोर्ट विलियम कॉलेज, ठीक है। और formation of Madras presidency in eighteen hundred one, ठीक है, मद्रास प्रेसिडेंसी एटीन हंड्रेड वन में इन्होंने इनका फॉर्मेशन हुआ था और ये ट्रीटी ऑफ बासेन के टाइम पे भी थे, ठीक है। नेक्स्ट है लॉर्ड मिंटो वन, जो एटीन हंड्रेड सेवन से लेके एटीन हंड्रेड थर्टीन तक थे और उस टाइम पे क्या हुआ था, चार्टर एक्ट ऑफ एटीन थर्टीन आया था, ठीक है। और महाराजा रणजीत सिंह के साथ ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है लॉर्ड हेस्टिंग्स, ये आए थे एटीन थर्टीन से लेके एटीन ट्वेंटी थ्री तक, तेरह से लेके तेईस तक, ठीक है। और इन्होंने ये एंड एंड की थी पॉलिसी जो नॉन इंटरवेंशन है और और अडॉप्ट की थी पॉलिसी इंटरवेंशन एंड वॉर की, ठीक है। नॉन इंटरवेंशन जो है वो एक पॉलिसी उस थी उस टाइम पे जिसमें कि मतलब जो लोग होंगे वो इंटरफेयर नहीं करेंगे फॉरेन अफेयर्स में, इंटरनल अफेयर्स में इंटरफेयर नहीं करेंगे बिल्कुल भी, वो इन्होंने पॉलिसी एंड करी थी। और ये पॉलिसी लेके आए थे कि वो इंटरवेन करेंगे और वॉर की पॉलिसी लेके आए थे कि मतलब वॉर के पर्सपेक्टिव से ये पॉलिसी लेके आए थे कि इंटरवेंशन एंड वॉर के पर्सपेक्टिव से। और इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट करी थी रयतवारी सिस्टम इन मद्रास। रयतवारी सिस्टम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिस्टम है, इसके बारे में मैं डिटेल में बताऊंगा, लेकिन मैं बता दूं कि इसमें क्या हुआ था, बेसिकली रेंट रिवेन्यू कलेक्ट करने के लिए डायरेक्टली जो कल्टीवेटर्स होते थे, फार्मर्स होते थे, उनसे रिवेन्यू कलेक्ट किया जाता था, ना कि जो कि लैंडलॉर्ड्स थे उनसे, ठीक है। तो डायरेक्ट फार्मर से रेवेन्यू कलेक्ट किया जाता था रैयतवारी सिस्टम के अंदर। और इन्होंने बॉम्बे प्रेसिडेंसी एटीन हंड्रेड एटीन में भी क्रिएट करी थी, ठीक है। एंड नेक्स्ट जो वो इनके टाइम पे हुआ था एंग्लो नेपालीज वॉर हुआ था, Anglo third Anglo Maratha war भी हुआ था एटीन सेवनटीन और एटीन एटीन में, ठीक है।
नेक्स्ट जो है वो है Lord William Bentinck, Lord William Bentinck, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा इनके बारे में कहा जाता है कि बहुत ज़्यादा लिबरल थे, बहुत ज़्यादा ब्रॉड माइंडेड इनकी सोच थी। और इन्होंने क्या किया था, इन्होंने आगे लेके गए थे मॉडर्न वेस्टर्न एजुकेशन इंडिया में, ठीक है। उनको father of modern western education भी कहा जाता है, ठीक है। ये आगे लेके गए थे, इन्होंने बढ़ावा दिया था, इनकी सोच काफ़ी ज़्यादा उज्जवल थी और काफ़ी ज़्यादा ये बढ़ावा देते थे इस चीज़ को। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एबोलिश किया था सती प्रथा को राजा राम मोहन राय के साथ मिलके, ठीक है। सती प्रथा को इन्होंने एबोलिश कराया था, ठीक है। ये भी क्वेश्चन अलग से बनता है कि सती प्रथा को किसने एबोलिश कराया था, तो वो थे लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। और उनके टाइम पे क्या हुआ था, एनेक्सेशन ऑफ मैसूर हुआ था एटीन थर्टी वन में। नेक्स्ट जो है वो है इन्होंने और क्या किया था, इन्होंने रिकमेंड किया था मैकाले कमेटी को, क्योंकि मैकाले कमेटी आई थी इंग्लिश को बढ़ावा देने के लिए इंग्लिश इंडिया में, ठीक है। इंग्लिश को मीडियम ऑफ हायर एजुकेशन बनाया गया था इंडिया में, और इन्होंने फर्स्ट मेडिकल कॉलेज बनाया था कैलकाटा में। ये याद रखना, फर्स्ट मेडिकल कॉलेज कैलकाटा में इन्होंने बनाया था और इनके टाइम पे चार्टर एक्ट पास हुआ था एटीन थर्टी थ्री का, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है गवर्नर जनरल्स। गवर्नर जनरल्स जो हैं एटीन थर्टी थ्री से लेके एटीन फिफ्टी तक, फिफ्टी एट तक, और ये बने थे first governor general of India, जो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे वही बने थे, ठीक है। अभी मैंने जिनके बारे में बताया वही बने थे first governor general of India, ठीक है। वो last governor general of Bengal भी थे और first governor general of India बने थे, ठीक है, इसी बेसिस पे, ठीक है। और इन्होंने क्या किया था, इनके टाइम पे एबोलिश हुई थी provincial courts of appeal, abolish हुई थी, जो अपील की जाती है कोर्ट में, वो डिफरेंट डिफरेंट प्रोविंस में, डिफरेंट डिफरेंट एरिया में, वो एबोलिश हो गई थी, बंद हो गई थी, ठीक है। और इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एनेक्स किया था कुर्ग को, उसके बाद सेंट्रल काचर को, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो आए थे सर चार्ल्स मेटकाफ, और इन्होंने क्या पास किया था, इन्होंने फेमस प्रेस लॉ पास किया था, प्रेस लॉ पास किया था, ठीक है, जिसके अंडर कि जो इंडिया के जो लिबरेटर्स हैं, इंडिया के जो वर्कर्स हैं प्रेस के, उनको फ्रीडम दी गई थी प्रिंट करने की, कि मतलब कुछ भी फ्रीडम दी गई थी एक्सप्रेशन की प्रेस में, ठीक है। और ये थे एटीन थर्टी फाइव से लेके एटीन थर्टी सिक्स तक। उसके बाद आए थे लॉर्ड ऑकलैंड, आए थे एटीन थर्टी सिक्स से लेके एटीन फोर्टी टू तक, ठीक है। इनके टाइम पे क्या हुआ था, फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर हुआ था, एंड क्या हुआ था, ग्रेट ब्लो, जो वो ग्रेट ब्लो था प्रेस्टीज ऑफ ब्रिटिश के लिए, ठीक है, इंडिया में, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है लॉर्ड डलहाउजी, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल हैं इंडिया के, ठीक है। और ये रहे थे एटीन फोर्टी एट से लेके एटीन फिफ्टी सिक्स तक, ठीक है। और उन्होंने क्या किया था, shifted the headquarters of Bengal artillery from Calcutta to Meerut, ये इन्होंने किया था। उसके बाद इन्होंने क्या किया था, Shimla was made the permanent headquarters of army and summer capital. Shimla को समर कैपिटल बनाया गया था और हेडक्वार्टर बनाया गया था आर्मी का, ठीक है। उन्होंने इनके टाइम पे क्या हुआ था, गुरखा रेजिमेंट, जो गुरखा रेजिमेंट थी इंडिया की इन्फेंट्री की, वो फॉर्मेट फॉर्मेशन हुआ था उसका, ठीक है, उस टाइम पे। और इनको क्या माना जाता है, इनको माना जाता है youngest governor general of India, क्योंकि ये थर्टी सिक्स की महज थर्टी सिक्स की एज में ये गवर्नर जनरल बन गए थे। और इनको और नाम से भी जाना जाता है जिनका जैसे कि फादर ऑफ इंडियन टेलीग्राफ और father of Indian railways, father of Indian postal system, father of Indian engineering services and maker of modern India. इसी वजह से मेकर ऑफ MODERN INDIA भी इन्हें कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने बहुत सारी चीज़ें इंडिया में लाई थी, जैसे कि इंडियन रेलवेज हो गया, पोस्टल सिस्टम हो गया, और इन्होंने एबोलिश किया था टाइटल्स एंड पेंशन, जो उस टाइम पे टाइटल और पेंशन रैंक वगैरह लगाई जाती थी वो इन्होंने एबोलिश किया था। और ये लेके आए थे विडो रीमैरिज एक्ट अठारह सौ छप्पन। ये याद रखना, विडो रीमैरिज एक्ट कौन लेके आए थे? लॉर्ड डलहौजी, ठीक है, अठारह सौ छप्पन में। अब नेक्स्ट जो है, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था doctrine of lapse. Doctrine of lapse जो बताते हैं कि उस टाइम पे जैसे ये मानते थे कि राजा का बेटा राजा होगा, वो इन्होंने हटा दिया था, वो इन्होंने सीधे हटा दिया था जैसे पहले होता था वो इन्होंने फिर नेक्स्ट ये लेके आ गए थे कि राजा के बेटा राजा नहीं बनेगा और वो सरकार जो चलाएंगे वो हम ही चलाएंगे, ब्रिटिशर्स चलाएंगे, ठीक है। वो उसको कहा जाता है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। इसके बारे में मैंने डिटेल में बता रखा है पिछली वीडियोज़ में, ठीक है। और इन्होंने स्टार्ट किया था G T road. G T road कहाँ से स्टार्ट किया था इन्होंने? Harbour, G T road start किया था। और क्या डेवलप किया था? हार्बर किया था कराची, बॉम्बे एंड कैलकाटा में इन्होंने हार्बर किया था, ठीक है। और इनके टाइम पे और बहुत सारी चीज़ें हुई थी, जैसे कि सेकेंड एंग्लो बर्मीज वॉर हुआ था, ठीक है। और इन्होंने बहुत सारी जगह भी कैप्चर करी थी, जैसे कि सतारा कैप्चर किया था अठारह सौ अड़तालीस में, जैतपुर एंड संबलपुर कैप्चर किया था अठारह सौ उनचास में, भगत अठारह सौ पचास में, उदयपुर अठारह सौ बावन में और झांसी अठारह सौ तिरेपन में, नागपुर अठारह सौ चौवन में। ये बहुत बारी अलग से क्वेश्चन बनता है कि कब कौन सा कब कब इन्होंने कैप्चर किया था, ठीक है, ये याद रखना। नेक्स्ट जो है ये लेके आए थे वुड्स डिस्पैच ऑफ अठारह सौ चौवन। ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी एग्जाम में पूछते हैं कि वुड्स डिस्पैच कौन लेके आए थे, तो ये लेके आए थे लॉर्ड डलहौजी अठारह सौ चौवन में। और इसमें क्या हुआ था, बेसिकली एजुकेशन को प्रोवाइड किया गया था, जैसे कि वर्नैकुलर उस टाइम पे लैंग्वेज होती थी वो उन्होंने डेवलप करी थी उस टाइम पे प्राइमरी लेवल पे, और फिर हायर लेवल पे इन्होंने एंग्लो वर्नैकुलर स्कूल्स खोले थे, फिर हायर लेवल पे इन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज भी स्टार्ट किए थे। और फर्स्ट रेलवे लाइन भी डली थी अठारह सौ तिरेपन में जो बॉम्बे टू थाना जाती थी, ठीक है, फर्स्ट रेलवे लाइन, ये याद रखना आपको, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है वो थे Lord Canning. Lord Canning अठारह सौ छप्पन से लेके अठारह सौ अट्ठावन तक, और ये last governor general and first viceroy of India थे, फर्स्ट वाइसरॉय ऑफ इंडिया थे and last governor general of India थे, ठीक है, ये याद रखना। और रिवॉल्ट ऑफ अठारह सौ सत्तावन इन्हीं के टाइम पे हुआ था, रिवॉल्ट ऑफ अठारह सौ सत्तावन ये याद रखना, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे हुआ था, ठीक है। और उन्होंने पास किया था एक्ट ऑफ अठारह सौ अट्ठावन उसी टाइम पे। और इन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स ये वापस लेके आ गए थे, ठीक है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स इन्होंने हटा दी थी, कैंसिल कर दी थी, जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स ये लॉर्ड डलहौजी लेके आए थे वो इन्होंने कैंसिल कर दी थी, और ये वापस वही लेके आ गए थे रूल जिसमें राजा का बेटा राजा बनेगा, मतलब कि किंग किंग का बेटा ही किंग बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है governor generals and viceroys of eighteen fifty seven eighteen fifty eight to nineteen forty seven, ठीक है।
तो लॉर्ड कैनिंग ही पहले वाइसरॉय बने थे, मैंने आपको बताया। और उन्होंने Indian Penal Code Indian Penal Code ये लेके आए थे, सबसे पहले इंडियन पीनल कोड लेके आए थे जो क्रिमिनल प्रोसीजर का होता है। और इन्होंने इंडियन हाई कोर्ट बनाया था एटीन सिक्सटी वन में, ठीक है, पहला इंडियन हाई कोर्ट। और इनके टाइम पे क्या हुआ था सबसे important, universities of Calcutta, Bombay and Madras इनके टाइम पे फाउंड हुई थी एटीन फिफ्टी सेवन के बाद, ठीक है। ये बिल्कुल याद रखना, university of Calcutta, Bombay and Madras ये इनके टाइम पे फाउंड हुई थी लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे, ठीक है। नेक्स्ट जो इन्होंने किया था, नेक्स्ट जो गवर्नर जनरल हैं वो हैं लॉर्ड मेयो, ठीक है, लॉर्ड मेयो। और इन्होंने क्या किया था, फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन किया था, इन्होंने डिसेंट्रलाइज कर दिया था फाइनेंशियल को, कि मतलब लोकल लेवल पे इन्होंने फाइनेंस को बांट दिया था, ठीक है, लोकल लोकल गवर्नमेंट्स में। और इन्होंने राजकोट कॉलेज कठियावार में डेवलप इस्टेब्लिश किया था, ठीक है। इनके टाइम पे स्टैटिस्टिकल सर्वे भी ऑर्गेनाइज हुआ था पहली बार, ठीक है। और ये इकलौते वाइसराय हैं जिनका ऑफिस में ही मर्डर किया गया था, ठीक है, ऑफिस में इनका मर्डर किया गया था, इकलौते वाइसराय हैं। और उनके टाइम में पहली बार इंडिया में सेंसस आया था, इनके टाइम पे पहली बार इंडिया में सेंसस आया था लॉर्ड मेयो के टाइम पे, ये याद रखना है आपको। लॉर्ड लिटन उसके बाद आए थे और इन्होंने क्या पास किया था, इन्होंने पास किया था vernacular press act, vernacular press act जो एटीन सेवेंटी एट में आया था वो इन्होंने पास किया था। और जिसके अंडर जिसके अंडर क्या हो गया था कि प्रेस फ्रीडम मिल गई थी लोगों को, ठीक है। और मतलब कि जो उस टाइम पे लोग थे उनको ये क्रिटिसाइज़ करने के लिए, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसको क्रिटिसाइज़ करने के लिए रोक दिया गया था vernacular press press act laws के अंडर, ठीक है। और उनको इतना ज़्यादा छूट नहीं थी लोगों को कि कुछ भी प्रेस करने की, ठीक है। अब इन्होंने नेक्स्ट क्या किया था, स्टैट्यूटरी सिविल सर्विस इन्होंने एटीन सेवेंटी एट में लेके आए थे और इन्होंने lowered the maximum age twenty one to nineteen years तक, ठीक है। जो मैक्सिमम एज थी इक्कीस से लेके वो नाइनटीन तक लिए ले आए थे सिविल सर्विसेज की परीक्षा के लिए उस टाइम पे, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है वो थे लॉर्ड रिपन और इन्होंने रिपील किया था वर्नैकुलर प्रेस एक्ट को। इन्होंने वर्नैकुलर प्रेस एक्ट मतलब हटा दिया था, रिपील कर दिया था। और इन्होंने क्या किया था, रिजोल्यूशन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट ये लेके आए थे। इनको father of local self government भी बोला जाता है लॉर्ड रिपन को, ठीक है, ये याद रखना है आपको। और इनके टाइम पे हंटर कमीशन आया था, ठीक है, इनके टाइम पे हंटर कमीशन आया था जिसके अंदर बहुत सारे एजुकेशनल रिफॉर्म्स बने थे। और इनके टाइम पे इल्बर्ट बिल पास हुआ था, जो कंट्रोवर्सी हुई थी उस टाइम पे इल्बर्ट बिल की एटीन एटी थ्री में, वो भी इनके टाइम पे पास हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन के टाइम पे क्या हुआ था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का इस्टेब्लिशमेंट हुआ था एटीन एटी फाइव में, ये याद रखना है आपको, लॉर्ड डफरिन के टाइम पे हुआ था। लॉर्ड लैंसडाउन आए थे उसके बाद, जिसके जिनके टाइम पे इंडियन काउंसिल एक्ट हुआ था एटीन नाइंटी टू का, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी एक रीडिंग दे देना। लॉर्ड कर्जन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनके टाइम पे पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था एटीन नाइनटीन हंड्रेड फाइव में, ठीक है। पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था नाइनटीन हंड्रेड फाइव में। और ये क्या लेके आए थे, यूनिवर्सिटी कमीशन लेके आए थे, ये यूनिवर्सिटी कमीशन लेके आए थे, ठीक है। और ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इनके टाइम पे पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था और इन्हों इनके टाइम पे नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, एक नया प्रोविंस क्रिएट हुआ था उस पार्टीशन के बाद, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है वो है लॉर्ड मिंटो टू, जिनके टाइम पे स्वदेशी मूवमेंट हुआ था, मुस्लिम लीग फाउंड हुई थी, सूरत सेशन हुआ था और कांग्रेस स्प्लिट हो गई थी नाइनटीन हंड्रेड सेवन में एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट मॉडरेट्स में, ठीक है। आपने सुना होगा गरम दल और नरम दल में कांग्रेस स्प्लिट हो गई थी। उसके बाद न्यूज़पेपर एक्ट ये लेके आए थे और मोरले मिंटो रिफॉर्म्स लेके आए थे, ठीक है। नेक्स्ट जो है लॉर्ड हार्डिंग है। लॉर्ड हार्डिंग के टाइम पे क्या हुआ था कि कैपिटल ट्रांसफर हो गई थी कैलकाटा टू न्यू दिल्ली, ठीक है, कैपिटल ट्रांसफर हो गई थी Calcutta to New Delhi. Next इनके टाइम पे क्या हुआ था कि हिंदू महासभा फाउंड हुई थी मदन मोहन मालवीय द्वारा नाइनटीन फिफ्टीन में, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आए थे जो लॉर्ड कैम्सफोर्ड आए थे नेक्स्ट, ठीक है, लॉर्ड कैम्सफोर्ड आए थे। इनके टाइम पे home rule home rule movement हुआ था, बहुत सारी चीज़ें हुई थी, चंपारण सत्याग्रह हुआ था, गांधी जी इंडिया में आए थे पहली बार, मोन्टे कैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स भी आई थी, रोलेट एक्ट पास हुआ था, जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था और खिलाफत मूवमेंट और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट हुआ था। इनके टाइम पे बहुत सारी चीज़ें हुई थी, ठीक है। लॉर्ड इरविन उसके बाद आए थे। लॉर्ड इरविन के टाइम पे क्या हुआ था कि साइमन कमीशन इंडिया आया था नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में। और क्या हुआ था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ था नाइनटीन थर्टी में, दांडी मार्च हुआ था, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ था और गांधी इरविन पैक्ट हुआ था। और जतिन दास जी जिनको जेल में ही जिनका निधन हो गया था हंगर स्ट्राइक के चलते हुए, वो हुआ था उनके टाइम पे, लॉर्ड इरविन के टाइम पे नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स से लेके नाइनटीन थर्टी वन तक। उसके बाद आए थे लॉर्ड लिनलिथगो और उनके टाइम पे क्या हुआ था, इनके टाइम पे हुआ था फर्स्ट जनरल इलेक्शन हुए थे नाइनटीन थर्टी सिक्स में, नाइनटीन थर्टी सिक्स में फर्स्ट पहली बार जनरल इलेक्शन हुए थे। और क्या हुआ था कि क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था, अगस्त ऑफर नाइनटीन फोर्टी का हुआ था, ठीक है। और क्रिप्स मिशन जो नाइनटीन फोर्टी टू में हुआ था, ये भी इन्हीं के टाइम पे हुआ था और इनके टाइम पे फॉरवर्ड ब्लैक ब्लॉक फाउंड किया था सुभाष चंद्र बोस जी ने, ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉक लॉर्ड लिनलिथगो के टाइम पे। नेक्स्ट जो आए थे वो आए थे लॉर्ड वेवल और ये वेवल प्लान लेके आए थे। शिमला कॉन्फ्रेंस भी हुई थी जिसके चलते हुए नाइनटीन फोर्टी फाइव में डिफरेंट फंक्शंस गवर्नमेंट के लेके आने के लिए और C R formula nineteen forty four है ना, उस टाइम पे जो बहुत बड़ी डिसोल्यूशन डिस्प्यूट हो रहे थे इंडियन मुस्लिम लीग के चलते हुए और इंडियन नेशनल कांग्रेस के चलते हुए, ठीक है, डिस्प्यूट हो रहे थे, उनको सॉल्व करने के लिए ये हुआ था। और उसके इनके टाइम पे इंडियन नेशनल आर्मी जो का जो ट्रायल हुआ था वो भी नाइनटीन फोर्टी फाइव में स्टार्ट हो गया इनके टाइम पे, ठीक है। नेवल म्यूटनी आई थी और इनके टाइम पे क्या हुआ था कि मुस्लिम लीग जो है इन्होंने अपना डायरेक्ट एक्शन डे मनाया था, ठीक है, नाइनटीन फोर्टी सिक्स में। लॉर्ड माउंटबेटन आए थे इन, उसके बाद जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मार्च से लेके अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन तक ये गवर्नर जनरल रहे थे और ये लास्ट गवर्नर जनरल रहे थे। और इनके टाइम पे क्या हुआ था, टू बाउंड्री कमीशन हुई थी कि जो रेड क्लिफ लाइन है, रेड क्लिफ लाइन पाकिस्तान और इंडिया के बीच, वो इनके टाइम पे ही हुआ था, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे पार्टीशन होने वाला था, वो इन्हीं के टाइम पे हुआ था। और उसके बाद जैसे कि मैं आपको बता दूं कि लास्ट गवर्नर जनरल थे ये, जैसे कि इंडिपेंडेंस से पहले, और ये फर्स्ट गवर्नर जनरल थे फ्री इंडिया के, ठीक है, first governor general free India के। ये इसमें कंफ्यूज मत होना कि फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे फ्री इंडिया के, ये यही थे लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेके नाइनटीन फोर्टी एट तक यही फर्स्ट गवर्नर जनरल रहे थे। और उस टाइम पे गांधी जी का निधन हुआ था, ठीक है। और उसके बाद जो लास्ट गवर्नर जनरल और first Indian governor general C Rajagopalachari, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लास्ट बट not least बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये पहले गवर्नर जनरल थे जो भारतीय थे, ठीक है। और ये last governor general free India के लास्ट गवर्नर जनरल थे नाइनटीन फोर्टी एट से लेके मई नाइनटीन फिफ्टी तक। सी राजागोपालचारी बहुत बारी एग्जाम्स में पूछते हैं, प्लीज़ कंफ्यूज मत होना, ठीक है। आज का सेशन हमारा यही खत्म होता है। Friends please do like, share and subscribe twenty one corners for more regular updates and informative materials. Thank you, Jai Hind.